ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए किस तरह, ये देखिए बाइट किया। नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम आकाश जाधव और आप देख रहे हैं sarpmitra Akash Jadhav YouTube channel. तो दोस्तों आज हम पहुंचे हैं धारवाड़ी गांव, ये पाथर्डी तालुका Ahmednagar जिला के अंतर्गत है। यहाँ से हमें वामन पालवे इन्होंने कॉल किया था। तो उनका यहाँ पर खेत है और खेत में खेत तालाब है। तो ये किसान है, यहाँ पर खेती करने के लिए आए। तब उन्होंने देखा कि उनके खेत तालाब में लगभग पाँच छः सांप है, कुछ बच्चे हैं और कुछ बड़े भी हैं। तो उन सांपों को रेस्क्यू करने के लिए यहाँ पर हम पहुँचे हैं। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि अब तक हमने खेत तालाब में दो या तीन या चार पकड़े हैं, अभी लगभग छः सात सांप है। तो देखते कौन से कौन से सांप है, वीडियो में बने रहिए। जो भी सांप मिलेंगे उनको रेस्क्यू करके एक सुरक्षित जगह पर रिलीज़ करेंगे। तो कैमरामैन अतुल पाखरे के साथ वीडियो में बने रहिए। चलो, एक सांप तो यहाँ पर ऊपर ही दिखाई दे रहा है, अभी और भी उस तरफ भी सांप है। सब अंदर उतर कर देखेंगे कौन से कौन सांप है। ये तो मुझे लग रहा है बैंडेड रेसर स्नेक है। तो चलिए रेस्क्यू operation शुरू करते हैं, नीचे उतरना होगा। तो दोस्तों काफ़ी बड़ा ये खेत तालाब है। तो हमारे Ahmednagar में हर एक किसान को ये खेत तालाब होते हैं खेतों के लिए पानी देने के लिए, और इसमें सांप गिर जाते हैं इस तरह। अरे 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 पक्का धरा पक्का। ये साइड में लगभग पाँच छः सांप है और उस साइड में एक है। पहले वो जो सेपरेट सांप अलग गया उसको रेस्क्यू। तो मेरा अंदाज़ा सही रहा, बैंडेड रेसर स्नेक है ये। लगभग महीनों से ये सांप इसमें गिरा था। पहले एक ही था, बाद में धीरे धीरे करके ये सब सांप गिरे हुए हैं। तो पानी में गिरने के कारण ये देख सकते हैं आप वाइट कलर में, और इसके शरीर पर केचुली भी है। तो ये वैसे तो बिना जहर वाला सांप है, लेकिन काटता बहुत जोर का है। ये ये देखिए बैंडेड रेसर स्नेक, जोर का बाइट करेगा ये। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए किस तरह ये बाइट करना चाहता है। ये देखिए, ये बैंडेड रेसर स्नेक किस तरह होता है। जब इसको हम पकड़ते हैं तो ये बाइट करता है, लेकिन ये बिना जहर वाला। लेकिन अगर इसने काट लिया तो ये जोर का काटेगा। ये, ये देखिए टी शर्ट पे काट लिया। बिल्कुल कोबरा की तरह मिलता जुलता ये, लेकिन इसका मुंह जो है छोटा होता है। अभी इसका मुंह पानी में रहने के कारण ब्लैक दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसका पूरा शरीर जो है पानी में था और उसका मुंह जो है ऊपर था, जिसके कारण आप देख सकते हैं सांप किस तरह हुआ है।
ये देखिए, ये तो बहुत ज़्यादा बाइट कर रहा है, मैं इसको पहले बैग में डाल देता हूँ। तो डाला तुमको। ये देखिए बाइट पे बाइट किए जा रहा है, बाइट पे बाइट किए जा रहा है, बहुत चिढ़ा हुआ है ये। अभी इतने दिन से ये खेत तालाब में गिरा है तो जाहिर सी बात है कि ये काटेगा ही। ये देखिए बाइट किया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो देखा आपने दोस्तों कैसा बाइट किया इसने, बहुत ही ज़्यादा चिढ़ा हुआ है, बहुत ही ज़्यादा। ये देखिए तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पर इसने काट लिया है, देखिए हल्का सा खून भी निकला है। चलिए इसको हम बैग में डाल देते हैं। बिना जहर वाला सांप है, बैंडेड रेसर स्नेक, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऐसे सांप तो हमें हर बार काटते रहते हैं। देखिए यहाँ पर भी एक सांप काट लिया था। तो दोस्तों अगर आपको कहीं कभी भी बिना जहर वाला या जहरीला सांप काटता है तो आपको हॉस्पिटल जाना ज़रूरी है। अगर नहीं जाओगे तो मारे जाओगे, क्योंकि बिना जहर वाला सांप काटता है तब क्या होता है, ब्लड प्रेशर हाई होने के कारण भी आपकी मौत हो सकती है। इसलिए आप कोई भी सांप काटे हॉस्पिटल जाए। चलिए आगे के सांप रेस्क्यू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दो सांप है, पानी में रहने का उनके शरीर पर भी केचुली आई है। सांप अपनी केचुली साल में लगभग चार पांच बार रिमूव करता है, लेकिन ये बहुत दिन से शायद पानी में गिरे हैं। तो ये देखिए ये भी बिना जहर वाला सांप है, इसका नाम grass snake, green keelback snake, Hindi में हरा सांप। इसकी आंखें देखिए हल्की सी ग्रीन दिखाई दे रही है क्योंकि इसके शरीर पर अभी केचुली है। पानी में रहने के कारण इसको रिमूव करते नहीं आ रहा है। तो इनके शरीर पर छोटे छोटे जीव जंतु बैठते हैं और उसको खाने लगते हैं, धीरे धीरे वीक होकर के मर जाता है। इसलिए सांपों को अपनी केचुली उतारना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो चलिए इसको भी हम बैग में डाल दें। सभी सांप हम एक ही बैग में डालेंगे, फिर उनको ऊपर आने के बाद अलग अलग करेंगे। ग्रास स्नेक है ये, जिसे ग्रीन किलबैक स्नेक इस नाम से भी जानते हैं। और ये देख रहे हैं आप सामने ये वाला कॉमन वुल्फ स्नेक, इसे हिंदी में कौड़ी वाला सांप, मराठी में कौड़िया सांप। ये भी बिना जहर वाला है, लेकिन ये काटता जोर का है, बहुत जोर का काटता है ये। अभी पानी में रहने के कारण शायद शांत होगा। तो देखिए कॉमन वुल्फ स्नेक किस तरह दिखाई देता है।
ये देखिए, ये भी ये भी काट रहे हैं। <laughs> ये हल्के से लाल ब्राउन कलर में दिखाई देता है और उसके शरीर पर सफ़ेद सफ़ेद छोटे छोटे धब्बे दिखाई देते हैं, इसलिए इसको कौड़ी वाला सांप कहा जाता है। तो चलिए इसको भी हम बैग में डालते हैं। अच्छा चलो, और तीन सांप हो गए। आगे देखते हैं कौन से कौन सांप है। ये कौन सा है? रेड सैंड बोआ। वाह, ये देखिए रेड सैंड बोआ यानी दो मुहा सांप। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि दो मुहा सांप किस तरह दिखाई देता है। असल में इस सांप का नाम हिंदी में दो मुहा सांप है, लेकिन इसको दो मुंह होते ही नहीं। फिर भी इसको दो मुहा सांप क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसका पूंछ और मुंह समान दिखता है, जिसके कारण इस सांप को भारत देश में दो मुहा सांप इस नाम से जानते हैं। इंग्लिश में रेड सैंड बोआ, मराठी में मांडोल। इस सांप के बारे में भारत देश में बहुत सारे अंधविश्वास है, जैसे कि इस सांप पर लाखों करोड़ रुपए मिलते हैं, जिसके कारण बहुत सारे युवा लोग इसके पीछे पड़े हैं, कहीं ये सांप मिल जाए उनको लाखों करोड़ रुपए मिलेंगे। तो दोस्तों ऐसे अंधविश्वास में ना रहे, इस सांप के ऊपर कुछ भी नहीं मिलता, खामखा आपको जेल हो सकती है। और भी इस सांप के बारे में अंधविश्वास है, जैसे कि छः महीने एक तरफ से चलता है, छः महीने दूसरी तरफ से चलता है, सेक्स पावर इंक्रीज करने की दवाई बनाई जाती है इस सांप से। तो ये सब अंधविश्वास है, झूठ है। और लाखों करोड़ रुपए में ये सांप बिकने वाली बात तो सबसे बड़ा झूठ है। इसलिए मैं युवा लोगों से हाथ जोड़कर विनती करना चाहूँगा कि ऐसा सांप आपको कहीं दिखाई दे तो आपके डिस्ट्रिक्ट या आपके जिला के सर्प मित्र को बुलाए या फिर वन विभाग को कांटेक्ट करें। पहले इसको मैं बैग में डालता हूँ। और भी कुछ अंधविश्वास इस सांप के बारे में आपने सुने हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, उसका जवाब मैं अगले वीडियो में दे दूंगा। तो ये कुकरी प्रजाति के सांप है, कुकरी स्नेक। कुकरी स्नेक बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शांत स्वभाव का सांप, बहुत ही दिखने में खूबसूरत है देखिए, और बहुत शांत स्वभाव का सांप होता है ये, काटता भी नहीं, जोर से दबाएंगे तभी काटेगा। ये बिना जहर वाला सांप है। आप इसको कचरा उठाने के सूप में डाल करके रेस्क्यू कर सकते हैं, झाड़ू से उसको सूप में डालकर बकेट में डालें, लेकिन मारे नहीं। या फिर आपके नज़दीक भी जो आपके डिस्ट्रिक्ट में जो भी रेस्क्यूअर है उनको बुला करके आप इसको रेस्क्यू करवा सकते हो। तो देखो तीन कुकरी स्नेक है, एक उस साइड में भाग गया है, वो भी मैं रेस्क्यू करूँगा। कुकरी स्नेक बहुत ही प्यारा सांप होता है, बहुत ही प्यारा।
आहे आपल्याकडे बरं का.
तो चलिए इसको भी बैग में डालता हूँ और आगे जो बचा हुआ है वो सांप भी रेस्क्यू करेंगे।
इथं इथं आपल्या रानात आहे आता.
ले सभी सांप एक ही बैग में डाल लिया हमने ऊपर। तो चलिए इसको भी रेस्क्यू कर लिया है, पकड़ लिया है। तो ये भी कुकरी स्नेक है, बिना जहर वाला है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अभी इन सभी सांपों को हम एक सुरक्षित जगह पर पर्यावरण में रिलीज़ करेंगे। तो दोस्तों देखिए, इसको भी मैं बैग में डाल रहा हूँ, बने रहना वीडियो में। इन सांपों को हम एक सुरक्षित जगह पर रिलीज़ करने वाले हैं। बड़ा दो सांप हम अलग से बैग में डालेंगे। तो दोस्तों आपने देखा कुछ सांप हमने रेस्क्यू किए थे, ये सभी सांप मैं यहाँ पर फॉरेस्ट में रिलीज़ कर, आप देख सकते हैं बहुत ही सारे सांप, जो जितने भी सांप हमने रेस्क्यू किए थे सभी सांप यहाँ पर हमने रिलीज़ किए हैं। इसको भी यहाँ पर रिलीज़ कर रहा हूँ। ये दो मुहा सांप, इसके बारे में काफ़ी सारी जानकारी मैंने दी, इसको भी यहाँ पर रिलीज़ कर रहा हूँ। और भी कुछ हमने अलग अलग गांव में सांप रेस्क्यू किए, वो भी हमने यहाँ पर रिलीज़ किए हैं। तो ये रसल वाइपर है, इसको भी यहाँ पर रिलीज़ कर रहा हूँ। काफ़ी गुस्सेल सांप होता है, खतरनाक होता है। तो दस बारह सांप हमने यहाँ पर रिलीज़ किए हैं। एक और आखिरी सांप बचा हुआ है, इसको भी रिलीज़ करते हैं। काफ़ी बड़ा कोबरा सांप, इसको भी यहाँ पर मैंने फॉरेस्ट में रिलीज़ किया। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ बेल बटन दबाइए।